अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उबैदुर रहमान और आप देख रहे हैं चैनल taweez सात सौ छियासी। आप एक ताज़ी लाल मिर्च ले लें। ताज़ी लाल मिर्च लेने के बाद आप एक धागे की नलकी ले लें। एक धागे की नलकी लेने के बाद आपको कुछ इस तरह से नक्श तैयार कर लेना है। इस नक्श को मैं भरने का पूरा तरीका आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। और एक सुई ले लेना है। अगर आप चाहते हैं कि आपका dushman आपको ना सताए, आप dushman से मनचाहा badla ले सकें और आपकी dushman से हिफाजत भी रहे, तो ये amal आपके लिए है। आप हमेशा dushman पर भारी रहेंगे इंशाल्लाह। dushman आपके सामने टिक ना पाएगा, dushman भागा भागा फिरेगा, कोई उसको पनाह ना देगा। लेकिन जब dushman नाहक पर होगा और आप हक पर होंगे तभी ऐसा होगा। dushman को इस amal के बाद चैन नहीं मिलेगी। dushman किसी भी तरह का आप पर वार ना कर पाएगा। आप इस amal से dushman को जैसी चाहे वैसी सजा दे सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए आपको नक्श के बारे में बता दूं। इससे पहले आप इस वीडियो को शेयर कर दें और लाइक भी कर दें। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दें, जो कि बिल्कुल फ्री है। इससे आपको ये फ़ायदा होगा कि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाया करेगी। नक्श आपको इस तरह से बना लेना है। आपको इस तरह से खाका खींच लेना है। इस तरह से खाका खींचने के बाद आपको यहाँ पर इस खाने में लिखना है ऐन मीम। ऐन मीम लिखने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है सीन। यहाँ पर भी आपको सीन लिख देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है हे और यहाँ पर भी आपको हे लिख देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है पाँच सात छ आठ। इसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है तीन नौ पाँच और आठ। इतना लिखने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है तो तो। इसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है नू नू। यहाँ पर आपको लिखना है मीम मीम। इतना लिखने के बाद आपको दुश्मन का नाम यहाँ पर लिख देना है। दुश्मन अगर औरत है तो बिनते लिख दें, दुश्मन अगर मर्द है तो बिन लिखने के बाद उसकी माँ का नाम यहाँ पर लिख दें। अगर दूस, दूसरा दुश्मन है तो उसका नाम यहाँ पर लिख दें और बिन या बिनते लिखने के बाद उसकी माँ का नाम यहाँ पर लिख दें। अगर तीसरा दुश्मन है तो उसका नाम यहाँ पर लिख दें और उसकी माँ का नाम नीचे आपको बिन या बिनते लगाने के बाद यहाँ पर लिख देना है। इस तरीके से यह आपका नक्श तैयार हो जाता है। इस नक्श को ब्लैक कलर के पेन से लिखना है। नक्श आप दिन या रात कभी भी लिख सकते हैं और इस नक्श को किसी भी दिन बना सकते हैं।
आपको नक्श बनाने के बाद इस नक्श को इस तरह से ले लेना है और मिर्च पर इस तरह से इसे लपेट देना है। इस तरह से, जिस तरह से आप देख रहे हैं, इसी तरह से आपको इस मिर्च के ऊपर लपेट देना है, मिर्च उसके अंदर चली जाए। इस तरह से लपेटने के बाद आप धागा ले लें और इस धागे से इस नक्श को इस मिर्च के ऊपर बांध दें। इस तरीके से आपको ये बांध देना है कि ये निकलने ना पाए इस नक्श से। इस तरीके से आप एक गांठ या दो गांठ या तीन गांठ अपनी मजबूती के हिसाब से लगा दें। लगाने के बाद आपको सुई ले लेनी है। सुई लेने के बाद आपको यहाँ पर इस जगह से इस मिर्च में नक्श लपेटने के बाद इस मिर्च में इस तरह से लगा देनी है। इस तरह से लगाने के बाद आपको ये धागा थोड़ा सा लंबा कर, कर लें। ये थोड़ा लंबा करने के बाद आपको इस तरह से किसी ऊंचे पेड़ पर, सूखा सूखा हुआ पेड़ कोई हो जिसमें पत्ते उत्ते झड़ चुके हों और वो बिल्कुल सूख चुका हो, इस तरह का कोई पेड़ आप देखें जो ऊंचा हो, उस पर इस नक्श को इस तरह से बांध दें। इतना करने के बाद, नक्श बनाने के बाद जब आप इस नक्श को आप इस तरह से बना लेंगे, इसके बाद दुश्मन आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा और धीरे धीरे वो पस्त हो जाएगा और बीमार रहने लगेगा और आखिर में वो आपके कदमों में होगा इंशाअल्लाह। ये amal सिर्फ जायज़ मकसद के लिए है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इंशाअल्लाह अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ की दरख्वास्त के साथ।